हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज मैं एक लेटेस्ट न्यूज के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। जैसे कि काफ़ी दिनों से इंतजार था विद्यार्थियों को कि राजस्थान बोर्ड कब अपना सिलेबस जारी करेगा 2024 के लिए। तो देख आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं सामने कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने पाठ्यक्रम यानी सिलेबस 2024 जारी कर दिया गया है। मैंने सबसे पहले अपना सब्जेक्ट उठाया है विषय गणित, बाकी नाइन्थ क्लास, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ सभी सब्जेक्ट का मैं इसी चैनल पे बताने वाला हूं। तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लगी बेल आइकन को जरूर दबा लें। सबसे पहले अपन चर्चा करते हैं टाइम की। टाइम आपका रहेगा सवा तीन घंटे, जो कि पहले था उतना ही है। प्रश्न पत्र के लिए अंक 80 नंबर का पहले था, पेपर 80 नंबर का तथा अभी 80 नंबर का आएगा। स्कूल की तरफ से 20 नंबर पहले भी भेजे जाते थे, अभी भी भेजे जाएंगे। और आपका पूर्णांक 100 नंबर का पहले था और अभी 100 नंबर का है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। अब आपके चैप्टर कितने काटे गए हैं, चैप्टर में से कौन-कौन से टॉपिक काटे गए हैं उस पर चर्चा करेंगे। आपके पास पुरानी बुक है तो उसको आप इधर उधर न डालें, पुरानी बुक भी काम में आएगी। अगर किसी के पास में पुरानी बुक उप-, उपलब्ध नहीं हो पाती है, अगर कोई नई ले आए वो भी अपनी इंडेक्स निकाल लें। इंडेक्स आनी है, यहाँ पे आपको नाम मिलेगा विषय सूची, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये विषय सूची निकाल लें। पुरानी बुक है मेरे पास में, इसमें मैं निशान लगवाने वाला हूँ, और नई बुक है उसमें भी आप निशान लगा लें। उसमें टॉपिक हटे हुए हैं नई बुक में, जबकि जो पुरानी बुक है उसमें टॉपिक कंप्लीट हैं, वो मैं हटाऊंगा। यहाँ से कौन-कौन से टॉपिक हटाए गए हैं, प्रत्येक चैप्टर में से हटाए गए हैं, कुछ ना कुछ तो हटाई है, वो मैं यहाँ पे आपको पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ। कौन सा चैप्टर हटा है वो भी मैं फुल डिटेल से बता दूंगा। तो आप दोनों ही बुक काम में आएगी। नई बुक में आप बस इतना ही निशान लगाएं कि कौन सा चैप्टर कितने नंबर का है, पुरानी बुक में कौन सा चैप्टर कितने नंबर का है ये भी लगाना पड़ेगा आपको, और साथ में ये भी हटाना पड़ेगा कि कौन सा हट गया और कौन सा रह गया है। अब सबसे पहले अपन पहले चैप्टर पे चर्चा कर लेते हैं। पहले चैप्टर का नाम है वास्तविक संख्या, रियल नंबर। सभी को दिखाई दे रहा है, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों विद्यार्थी देख सकते हैं। यहां से आपको आ, ये पढ़ना पड़ेगा, अंक गणित की आधारभूत प्रमेय पढ़नी पड़ेगी और अपरिमेय संख्याओं का पुनर्भरण पढ़ना पड़ेगा। यानी इसमें जो पहले दिया गया था यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, ये हटा दी गई है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय हटा दी गई है, ठीक है। और आपका लास्ट जो था परिमेय संख्याओं और उसके दशमलव प्रसार का पुनर्भरण, ये हटा दिया है। यूक्लिड विभाजन और आपका दशमलव प्रसार हटा दिया गया है। ओनली फॉर दो ही टॉपिक है जो पुरानी बुक में है, वो दो टॉपिक पे निशान लगाएं। कौन कौन से पे लगाएंगे आप? आप लगाएंगे 1.3। पुरानी बुक में मैं बताऊं 1.3 रहेगा और 1.4 रहेगा, बाकी पे आप काटा मार लें, ठीक है।
इसके बाद में ये चार नंबर का चैप्टर है, साथ में मैं अंक भार भी बता रहा हूं, चार नंबर का चैप्टर है, चार नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर आ जाती है दूसरी यूनिट, इसमें आ जाता है बीजगणित। अब बीजगणित में आप देख पा रहे हैं कौन कौन से चैप्टर आएंगे, कितने कितने नंबर के आएंगे। जैसा कि बहुपद दूसरा चैप्टर आ गया, पॉलिनोमियल्स चैप्टर आ गया, इसमें आ गया बहुपद के शून्यकों का ज्यामितीय अर्थ। पहला पॉइंट, किसी बहुपद के शून्यकों और गुणांकों के बीच में संबंध, इज दैट क्लियर? ये दो पॉइंट पढ़ने। अब पिछले जो पुरानी बुक है उसमें मैं बताना चाहूंगा कि ज्यामितीय अर्थ आ गया, यानी 2.2 पढ़ना पड़ेगा आपको, 2.2 टॉपिक है वो पढ़ना पड़ेगा। और इसके बाद में आपका 2.3, हाँ 2.3 है वो हट क्या गया इसमें, बहुभुजों के आ, जो बहुपद के विभाजन एल्गोरिथम विभाजन था ना, विभाजन एल्गोरिथम वो हट गया है दूसरे चैप्टर में। 2.2 और 2.3 टॉपिक आपको पढ़ने पड़ेंगे। बाकी जो नीचे है ना बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम, एल्गोरिथम ये हट गया है आपके लिए, ठीक है, उस पर कांटा मार लें। नेक्स्ट तीसरे चैप्टर पे चलते हैं, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म, ठीक है, pair of linear equation in two variables, छह नंबर का चैप्टर है, ऊपर सॉरी दूसरा चैप्टर चार नंबर का था। साथ में अगर मैं बताना भूल जाऊं तो साथ में ये नंबर नंबरिंग चल रही है, साथ में लगा लेना। तीसरा चैप्टर छह नंबर का है, इसमें युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि, प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि, दो ही विधि छोड़ी है, तीसरी विधि हटा दी है, वो कौन सी थी? वज्र गुणन विधि, जो विद्यार्थियों को सबसे हार्ड लगती थी, वो हटा दिया है। अब इजी हो गया थोड़ा मैटर। अब इसमें कौन कौन से पॉइंट पढ़ने हैं आपको? आपको ये पढ़ने हैं कि दो चरों के रेखिक समीकरण युग्म पढ़ना है, यानी आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा तीन दशमलव दो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। रेखिक युग्म का ग्राफीय विधि से हल, ग्राफीय विधि से हल पढ़ना पड़ेगा, तीन पॉइंट तीन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। रेखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि आप आपको तीन पॉइंट चार में, तीन पॉइंट चार में ओनली फॉर दो ही मेथड पढ़ने, एक तो प्रतिस्थापन मेथड पढ़ना है, एक विलोपन पढ़ना है, यानी एक सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ना है, एक एलिमिनेशन मेथड पढ़ना है। क्रॉस मल्टीप्लाई आपका हट गया है, वज्र गुणन हट गया है, ठीक है, बाकी पे आप काटा मार लें। अब इसके बाद में चार नंबर चैप्टर पे चर्चा करते हैं। चार नंबर चैप्टर है द्विघात समीकरण, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, आपका चार नंबर का चैप्टर है द्विघात समीकरण, इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल आपको पढ़ना पड़ेगा और मूलों की इसकी प्रकृति भी पढ़नी पड़ेगी, नेचर ऑफ रूट भी आपको पढ़ना पड़ेगा प्यारे विद्यार्थियों। अब इसमें कौन कौन से पॉइंट हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। द्विघात समीकरण यानी चार दशमलव दो पढ़ना पड़ेगा आपको, इंडेक्स की बात कर रहा हूं यहां से, और गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल है ना, है चार दशमलव तीन भी इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा। और इसमें पूर्ण वर्ग विधि हटा दिया गया, पूर्ण वर्ग विधि हटा दी है। मूलों की प्रकृति चार दशमलव पांच पढ़ना पड़ेगा, चार दशमलव चार को हटा ले, काटा मार लें उस पर, वो नहीं पढ़ना है। यानी पूर्ण वर्ग मेथड सबसे हार्ड लगता था विद्यार्थियों को, वो भी हटा दिया गया है। अब मैथ थोड़ा और इजी हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद में पांच नंबर चैप्टर पे चर्चा करते हैं, समानांतर श्रेणियां, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से क्या आता है। समांतर श्रेणियां या श्रेणी कहें आपको पढ़ना पड़ेगा। समांतर श्रेणी का अन्वा पद आपको पढ़ना पड़ेगा। समांतर श्रेणी के अन्य पदों का योगफल पढ़ना पड़ेगा। छह नंबर का चैप्टर है और इसमें मैं चर्चा करूं पुरानी बुक में अन्य पदों का योगफल, अन्वा पद और समांतर श्रेणी, यानी आपको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, इसमें कुछ भी हटाया नहीं गया। बहुत इजी चैप्टर है, अच्छे मार्क्स देने वाला चैप्टर है, छह नंबर का चैप्टर है, इसलिए इसमें कुछ भी नहीं हटाया गया है। तो इसमें पूरा आपको पढ़ना पड़ेगा पांचवां चैप्टर, ठीक है। हाँ, ना कुछ नहीं हो। अब इसके बाद में इकाई तीन, तीन नंबर यूनिट आ जाती है, इसमें आ जाता है ज्योमेट्री यानी त्रिभुज, ट्राइंगल्स। इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा समरूप आकृतियां, त्रिभुज, त्रिभुजों की समरूपता आपको पढ़नी पड़ेगी। त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियां आपको पढ़नी पड़ेगी, यानी उसमें कुछ एक हटाया गया वो मैं बता देता हूं। अब देखो इसमें समरूप आकृतियां यानी छह दशमलव दो आपको पढ़ना पड़ेगा। इंडेक्स की बात कर रहा हूं, फिर दोबारा बता रहा हूं, इंडेक्स की बात कर रहा हूं, इंडेक्स में निशान लगा लें। त्रिभुजों की समरूपता आपको पढ़नी पड़ेगी, यानी छह दशमलव तीन भी आपको पढ़ना पड़ेगा। त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियां आपको पढ़नी पड़ेगी, छह दशमलव चार भी आपको पढ़ना पड़ेगा। और समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल यानी छह दशमलव पांच पे काटा मारें और छह दशमलव छह पे भी काटा मार लें, यानी आपको पाइथागोरस प्रमेय हटा दिया गया है और समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल भी हटा दिए गए हैं। ये शायद पिछली बार आया था, इजी था सबसे, वो थोड़ा सा हटा दिया है, तो थोड़ा ध्यान रखना। चार नंबर का चैप्टर है, तीन पॉइंट इसमें पढ़ने पड़ेंगे और दो पॉइंट हटा दिए हैं। वर्त सर्कल आ जाता है, वो तीसरे यूनिट में आ जाता है, इसलिए बीच में ले लिया है। तीसरे यूनिट ज्योमेट्री में सर्कल आता है, इसलिए वर्त की स्पर्श रेखा और एक बिंदु से वर्त पे खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या आपको बतानी पड़ेगी, यानी दस दशमलव दो आपको पढ़ना पड़ेगा और दस दशमलव तीन भी आपको पढ़ना पड़ेगा। इसमें शायद कुछ भी नहीं हटाया है। दस दशमलव दो और दस दशमलव तीन दोनों पॉइंट आपको पढ़ने पड़ेंगे। और छह नंबर का चैप्टर थोड़ा ध्यान में रखना, छह अंक का चैप्टर है दसवां सर्कल।
जो कि तीसरी यूनिट में आता है, इसलिए पहले बता दिया है। निर्देशांक ज्यामिति कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपके पास में आ जाता है, सात नंबर चैप्टर है, सात ही नंबर का है। ये थोड़ा अच्छा कर दिया आपकी बात, सात नंबर का चैप्टर सात ही नंबर का कर दिया, बढ़िया है। दूरी सूत्र वेरी सिंपल, विभाजन सूत्र कुछ नहीं करना, बस दो ही छोटे से छोड़े हैं, वो हार्ड है नहीं आपके लिए। इसमें क्या हटा दिया है, त्रिभुज का क्षेत्रफल हटा दिया है। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल हटा दिया गया तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल भी हट गया, तो इसमें ओनली फॉर आपको पढ़ना पड़ेगा सात दशमलव दो और सात दशमलव तीन पढ़ना पड़ेगा। कहने का मतलब सात दशमलव चार हटा दिया है, काटा मार लें उस पर, त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना, यानी चतुर्भुज का क्षेत्रफल भी कई बार ज्ञात करवाता था, वो भी हटा दिया गया है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल यहां से हट गया। अब चलते हैं, अब देखना चार नंबर यूनिट में एक ही चैप्टर है, पांच नंबर यूनिट आ जाती है आपके पास, उसमें क्या आ जाता है, ट्रिग्नोमेट्री आ जाता है। ट्रिग्नोमेट्री में क्या आता है, सबसे पहले आठ नंबर चैप्टर आता है त्रिकोणमिति का परिचय। त्रिकोणमिति के परिचय में आठ नंबर का तो चैप्टर है, आठ नंबर का है, वैसे इसकी वैसे नंबर इसका आठ है और वैसे ये अंकों में भी आठ नंबर का है, ये थोड़ा ध्यान रखना, कई बार ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं। इसमें क्या क्या पढ़ना है, त्रिकोणमितीय अनुपात आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी आठ दशमलव दो इसमें पढ़ना पड़ेगा। कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात आपको पढ़ने पड़ेंगे, यानी आठ दशमलव तीन भी पढ़ना पड़ेगा। त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं भी आपको पढ़नी पड़ेगी, यानी आठ दशमलव पांच भी आपको पढ़ना पड़ेगा। हाँ, अब देखो इसमें क्या हटा दिया है, पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात हटा दिए गए हैं, आठ दशमलव चार हटा दिया गया है। यानी ये कौन सी एक्सरसाइज थी, आठ पॉइंट तीन एक्सरसाइज थी जो कि पूरक कोणों पे अपन कर रहे थे, नब्बे माइनस में थीटा, वो हटा दिया गया यहां से, तो उस पे काटा मार लें। ये इसके आपके सामने आ जाता है त्रिकोणमितीय के कुछ अनुप्रयोग, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, यानी नौ नंबर चैप्टर पांच नंबर का कर दिया गया है। और इसमें आपको ओनली फॉर ऊंचाइयां और दूरियां निकालनी है। क्या निकालनी है, ऊंचाइयां और दूरियां निकालनी है। उसमें कुछ भी नहीं हटाया गया, पूरा का पूरा है, पूरा पढ़ना पड़ेगा। नौ नंबर पांच नंबर का है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, छह नंबर यूनिट आ जाती है। छह नंबर यूनिट में क्षेत्रमिति आ जाती है, मेंसुरेशन आ जाता है। इसमें क्या पढ़ना पड़ेगा, वर्तों से संबंधित क्षेत्रफल। अब देखो ग्यारह नंबर चैप्टर आ गया है और आपको यहां से पिछली साल की बुक है उसमें मिलेगा ग्यारह नंबर चैप्टर कंस्ट्रक्शन रचनाएं, यानी यहां से क्या मानेंगे कि ग्यारह नंबर चैप्टर पुरानी बुक से डिलीट हो गया है, हटा दिया गया है।
रचना चैप्टर है वो हटा दिया गया प्यारे विद्यार्थियों। अब उसको हटा के जो 12 नंबर चैप्टर आता है आपके पास में, उस पे आप 11 नंबर लगा लें। उस पे आप क्या लगाएंगे, 11 नंबर लगाएंगे। तो ये 11 नंबर चैप्टर वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पुरानी बुक में ये 12 नंबर पे है, तो उसमें आपको क्या हटाना है, 11 नंबर पे तो कांटा मार लें। अब ये 11 नंबर बता रहा हूं ना, ये पुरानी बुक में 12 नंबर है और नई बुक में 11 नंबर पे ही रहेगा, ये 5 नंबर का है वैसे, ठीक है। और पुरानी बुक में 12 नंबर है, इसमें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, त्रिज्याखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल, ओनली फॉर त्रिज्याखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल से संबंधित ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपका बारह दशमलव, पुरानी बुक में बात कर रहा हूं, बारह दशमलव आपको तीन पढ़ना पड़ेगा, ओनली फॉर बारह दशमलव तीन ही पढ़ना पड़ेगा। आप कौन कौन से हटाएंगे, बारह दशमलव दो हटा लेंगे, इस पे कांटा मारो भाई, और आप बारह दशमलव चार पे भी कांटा मार लो, ये तो बहुत बढ़िया बात हो गई। यानी ये दो पॉइंट हटा दिए, एक ही पॉइंट छोड़ा है, एक ही पॉइंट छोड़ा है, वो भी पांच नंबर का छोड़ दिया। अब बारह नंबर चैप्टर आ जाता है नए पैटर्न पे, और पुरानी बुक में ये तेरह नंबर चैप्टर है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। इसमें क्या पढ़ना पड़ेगा, ठोसों के संयोजन का पृष्ठीय क्षेत्रफल पढ़ना पड़ेगा और ठोसों के संयोजन का आपको आयतन पढ़ना पड़ेगा। छह नंबर का चैप्टर है, पुरानी बुक में तेरह नंबर है, आप निशान लगाएंगे, यानी तेरह दशमलव आपको इसमें दो पढ़ना पड़ेगा, तेरह दशमलव दो पढ़ना पड़ेगा। संयोजन का आयतन दे रखा है ना, कहां पे दे रखा है संयोजन का आयतन, पृष्ठीय क्षेत्रफल भी दे रखा है, ठीक है। तेरह दशमलव तीन भी आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा, ये आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा प्यारे प्यारे विद्यार्थियों। और आप क्या करेंगे, शंकु का छिन्नक, ओहो हटा दिया गया, तेरह दशमलव पांच पे काटा, तेरह दशमलव चार पे भी काटा मार लो, तेरह दशमलव पांच पे काटा मारोगे, तेरह दशमलव चार पे काटा मारोगे। पुरानी बुक की बात कर रहा हूं, नई बुक में छह नंबर चैप्टर, छह अंकों का चैप्टर है और बारह नंबर चैप्टर है, जबकि पुरानी बुक में तेरह नंबर चैप्टर है, ठीक है। ये हटा दिया भाई, चलो हार्ड हार्ड हटा दिए, इजी छोड़ा है। अब की बार तो सौ में से सौ पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं, पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं अपन, इजीली करेंगे, ठीक है। अब नए पैटर्न पे सारी क्लासें रहेगी। अब आपका सात नंबर जो इकाई है, यूनिट है, उसमें आपका सांख्यिकी स्टेटिक्स चैप्टर है, वो पुरानी बुक में चौदह नंबर था और नई बुक में तेरह नंबर हो गया है। इसमें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य पढ़ना पड़ेगा, वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक पढ़ना पड़ेगा और वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक पढ़ना पड़ेगा, मीन मोड मीडियन पढ़ना पड़ेगा। और क्या बच गया सर जी? बच गया 14.4, पुरानी बुक में 14.4 थी तोरण खींचना, वो हटा दिया है, तोरण वाला हटा दिया गया है, से कम से अधिक आपने पढ़ा होगा तो वो भूल जाइए, अब की बार आपके नहीं आएगा। तो आपको इसमें क्या पढ़ना पड़ेगा, 14 पॉइंट, पुरानी बुक की बात कर रहा हूं, 14.2 पढ़ना पड़ेगा, 14.3 पढ़ना पड़ेगा, 14 पॉइंट इंडेक्स की बात कर रहा हूं, फिर बता रहा हूं इंडेक्स में निशान लगवा रहा हूं, ये ये मत समझ लेना कि हमें वो एक्सरसाइज की बात कर रहे हैं सर जी, एक्सरसाइज की बात नहीं कर रहा प्यारे विद्यार्थियों, इंडेक्स में निशान लगवा रहा हूं, एक्सरसाइज और इंडेक्स अलग अलग है, ये थोड़ा ध्यान रख लेना। और 14 पॉइंट पॉइंट की बात कर रहा हूं, फिर बता रहा हूं, 14.3 पढ़ना पड़ेगा, 14.4 आपको पढ़ना पड़ेगा, ये आपको पढ़ने पड़ेंगे। और 14.5 जो आपका है संचयी बारंबारता बंटन का आलेख या निरूपण, ये इस पे काटा मार लें, ठीक है। और आपका लास्ट चैप्टर था 15 नंबर, जो कि अब हटके 14 नंबर हो गया है, प्रायिकता प्रोबेबिलिटी, ये 4 नंबर का है। और जो मैंने बताया ना स्टैटिक्स सांख्यिकी, वो 11 नंबर का चैप्टर है, ऊपर भी यहाँ डिवाइड कर दिए ना, हाँ ऊपर वाले तो कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये प्रायिकता है वो प्रोबेबिलिटी 4 नंबर का है और इसमें प्रायिकता एक सैद्धांतिक दृष्टिकोण है, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। यानी ये 15 नंबर चैप्टर पुरानी बुक में पूरा का पूरा, नई बुक में 14 नंबर का है। तो आपने एक तरफ तो अंक विभाजन देख लिया है, कौन सा चैप्टर कितने नंबर का है, और एक आपने देख लिया है अभी कौन सा चैप्टर हटा है। पुरानी बुक में 11 नंबर रचना का चैप्टर था, कंस्ट्रक्शन चैप्टर था, वो हटा दिया गया है, बाकी चैप्टर सेम है, उसमें से टॉपिक हटाए गए हैं। और ये मैं इंडेक्स से बता रहा हूं, फिर बता देना चाहूंगा, काफी सारे कमेंट मेरे पास में आएंगे, मुझे पता है। ये जो विषय सूची दिखाई दे रही है बेटा, इसमें जो ये टॉपिक है ना, पॉइंट दे रखे हैं, ये पॉइंट हटाए हैं और लगवाए हैं निशान मैंने, ठीक है। तो एक बार पुनः भ्रमित मत हो जाना, कंफ्यूज मत हो जाना, कहीं आप एक्सरसाइज को काट लो, एक्सरसाइज को मत काटना, ये एक्सरसाइज इस पॉइंट पे नहीं है, ये आगे पीछे का क्रम है, क्योंकि इसमें जो पहला दिखाई दे रहा ना आपको, जैसे पॉइंट सारांश भूमिका, ये तो पढ़ना ही पड़ेगा, इससे एक एक नंबर के प्रश्न बनते हैं, और लास्ट जो सारांश है उससे भी एक एक नंबर के प्रश्न बनते हैं, ये तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। पहला और अंतिम जो चैप्टर का पॉइंट है इंडेक्स में, वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। भूमिका और सारांश क्या है वो अगर नहीं पढ़ोगे, वही तो जड़ होती है, वही तो नींव होती है। अगर जड़ और नींव कमजोर हो गई तो ये मानो मकान आप खड़ा नहीं कर सकते। तो इसलिए सबसे स्टिक और सबसे शानदार तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है।
एज ए स्टूडेंट होते हुए किस प्रकार से समझाया जाता है, मैंने उस तरीके से आपको सिलेबस समझाया है। आप निशान लगा लें, इसी के बेस पे आप 2024 जो 2024 के लिए तैयारी रखें। इसके बाद में मैं साइंस का, हिंदी का, class ninth all subject, class tenth all subject, class eleventh all subject, class class twelfth all subject का मैं इसी तरीके से कंपैरिजन करते हुए सिलेबस बताऊंगा। तो सभी क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। कैसी लगी, समझ में आ गया तो एक बार जरूर थम्स अप करें और कमेंट करके बताएं। चलेगा, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।